हेलो फ्रेंड्स, आज जो आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मशरूम बिरयानी की रेसिपी, ये क्लासिक वर्जन है। वेजिटेरियन बिरयानी का बहुत ही टेस्टी बिरयानी बनती है और जो मशरूम है वो बिल्कुल मीट जैसा फील होगा आपको। लगेगा ही नहीं कि आप वेजिटेरियन बिरयानी खा रहे हैं। इस बिरयानी की खासियत ये है कि ये बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाती है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए इसे देख लेते हैं कैसे बनाएँगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है 400 ग्राम मशरूम, उसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और ये मैंने आधा केजी लंबा वाला चावल लिया है बिरयानी वाली, उसे मैंने धो कर उसे रख दिया है साइड में। और यहाँ पर जो हमने मशरूम लिया है ना, उसे हम कट कर लेते हैं। तो जो बहुत बड़े मशरूम है उसे मैं दो पार्ट में कट कर ले रही हूँ और दो छोटे हैं उसे मैं ऐसे ही रहने देती हूँ। एक तरफ़ गैस पर मैंने रखा है कढ़ाई, उसमें दो बड़े चम्मच मैंने ऑयल डाला है। ऑयल आप कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मैं सरसों के तेल में बना रही हूँ। और इसे हमें हाई फ्लेम पर फ्राई कर लेना है जब तक पानी इसका रिलीज़ ना हो, क्योंकि मशरूम में काफ़ी मात्रा में पानी होती है। तो ये मैं निकाल लेती हूँ कढ़ाई से बाहर। ये हमारा गोल्डन कलर आ गया है और इसमें जो पानी है वो भी सूख चुका है। तो इसे मैं निकाल लेती हूँ कढ़ाई से बाहर। और इसी कढ़ाई में मैं करीबन आधा कप के करीब ऑयल डाल रही हूँ और उसमें मैं छः प्याज को ली थी, मीडियम साइज़ की प्याज है, उसे मैं फ्राई कर ले रही हूँ ऑयल में। तो इसे हमें मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है, इसे एकदम गोल्डन कलर आने तक। इसका हमें अच्छा गोल्डन कलर चाहिए, तो मैं इसे मीडियम फ्लेम पर एकदम अच्छे से गोल्डन होने तक फ्राई कर लूँगी। तो आप देख सकते हैं इसमें गोल्डन कलर आ गया है। तो इसमें से मैं आधा पोर्शन निकाल ले रही हूँ, आधा को हम लेयरिंग में काम करेंगे इससे। तो मैं इसे निकाल कर साइड रख दे रही हूँ और ये जो आधा बचा है उसमें थोड़ा सा मैंने ऑयल से साइड कर दिया है और ऑयल में एक छोटा चम्मच साबुत जीरा, साथ में मैंने पाँच छोटी इलायची, दस से बारह काली मिर्च, दो तेज पत्ते और मैंने दो इंच दालचीनी का टुकड़ा लिया है। साथ में एक जावित्री मैंने लिया है टुकड़ा और एक बड़ी इलायची मैंने यहाँ पर ली है। और इसे हम थोड़ा सा चटकने देंगे, थोड़ा सा ऑयल में फ्राई होने देंगे। और जब ये हल्का सा फ्राई हो जाएगा तो मैं इसमें डाल दे रही हूँ हरी मिर्च और लहसुन अदरक का पेस्ट। तो ये करीबन मैंने तीन बड़े चम्मच इसमें ऐड किए हैं।
और इसे हम थोड़ा सा भून लेंगे, करीबन एक मिनट तक भूनेंगे, बहुत ज़्यादा इसे नहीं भूनेंगे, बस इसका लहसुन और अदरक का कच्चापन दूर हो जाए उतना ही हमें भूनना है। तो ये मैंने अच्छे से इसे भून लिया है। भूनने के बाद इसमें हम कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो मैंने एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच मैंने धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच मैंने काली मिर्च पाउडर और दो बड़ा चम्मच मैंने यहाँ पर biryani masala लिया है। biryani masala मैंने पैकेट वाला बाहर का लिया है, आप चाहें तो घर वाली बिरयानी मसाले का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसे हम करीबन एक मिनट के लिए इसे भी हम भून लेंगे ताकि मसालों का कच्चापन दूर हो सके। और जब ये एक मिनट हो जाएगा, ये अच्छे से मसाले भुन जाएंगे, तो मैं इसमें डाल दे रही हूँ टमाटर। तो दो मीडियम साइज़ का मैंने टमाटर लिया है। टमाटर के साथ ही मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ हाफ कप दही, आधा कप मैंने यहाँ पर दही डाला है। और टमाटर और दही को हम साथ में अच्छे से भून लेंगे, पका लेंगे जब तक इसमें से ऑयल रिलीज़ ना होने लगे। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा ये ऑयल सेपरेट हो रहा है, इसका मतलब अच्छे से भून गया है। तो इस स्टेज पर हम ऐड कर देंगे यहाँ पर मशरूम जो हमने फ्राई करके रखा है। मशरूम के साथ ही मैं डाल दे रही हूँ नमक, क्योंकि मैंने अभी तक इसमें नमक नहीं ऐड किया था। इस स्टेज पर मैं नमक डाल दे रही हूँ। और मसालों में आ, मसाले जले ना, इसके लिए मैंने थोड़ा सा इसमें पानी ऐड किया है। तो मैंने करीबन एक चौथाई कप इसमें पानी ऐड किया है। और इस इसे हम ढक देंगे, ढक कर थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। तो करीबन मैं इसे पाँच मिनट तक पकाऊंगी। तो पाँच मिनट जब तक ये पक रहा है तब तक मैं चावल को भी रख देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने चावल के लिए पतीला चढ़ा लिया, उसमें मैंने पानी डाला है और पानी में नमक, दालचीनी, छोटी इलायची और मैंने यहाँ पर डाला है चक्र फूल, मैंने पाँच से छः काली मिर्च डाला है, तीन से चार मैंने लौंग डाला है। और साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच के करीब मैंने तेल डाला है। और उसके बाद जो हमने धोकर साफ़ करके चावल रखा था उसे हम ले लेंगे और उसे हम इसमें डाल लेंगे और डालकर इसे करीबन 70 से 80 परसेंट कुक होने तक पका लेंगे। जब तक ये पक रही है तब तक हम यहाँ मशरूम देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं मशरूम भी अच्छे से पक गया है और इसका जो एक्सेस वाटर था वो भी सूख गया है और कितने अच्छे से ये ऑयल रिलीज़ हो रहा है। तो ऊपर वाली जो ऑयल लेयर के ऊपर आ रही है उसे मैं निकाल ले रही हूँ स्पून की सहायता से। तो इसे हम रख देते हैं साइड। हम लेयर लगाने समय इसका थोड़ा सा इस्तेमाल करेंगे। और यहाँ पर हमने जो चावल रखा था वो भी सेवेंटी परसेंट कुक हो गया है, सेवेंटी टू एट्टी परसेंट। तो इसे बस हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसका पानी हटा लेंगे।
ये मैंने पानी हटा लिया है। ये हमारा बहुत ही अच्छा चावल एकदम खिला खिला बनकर रेडी हुआ है। इसे आप ज़्यादा नहीं चलाइएगा, नहीं तो ये टूट जाएगी। और लेयरिंग लगाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक बड़ा सा पतीला। आप इसे चाहें तो कुकर में, चाहे आप इसे हांडी में भी लेयर कर सकते हैं। मैं यहाँ पर इसे पतीले में बना रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने जो तेल निकाला था, आपको याद होगा, उसे मैंने थोड़ा सा डाला है और साथ में मशरूम थोड़ा सा मैंने नीचे रखा है और उसी में मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है। तो ये करीबन मैंने दो बड़े चम्मच मैंने पानी ऐड किया है और उसके ऊपर से मैं लेयर लगा रही हूँ चावल का। इसमें करीबन मैं तीन लेयर लगाऊँगी। तो उस हिसाब से आप चावल और मशरूम को डिवाइड कर लीजिएगा। चावल के ऊपर मैंने जो हमने प्याज फ्राई करके रखा वो डाल लेंगे और उसके ऊपर मैं डाल रही हूँ धनिया पत्ता। और मेरे पास यहाँ पर मिंट नहीं थी फ्रेश वाली, तो मैं मिंट सुखा कर रखी थी, वही मैंने डाला है। और ऊपर से थोड़ा सा मैंने केवड़ा एसेंस डाला है, थोड़ा सा उसमें फूड कलर येलो कलर डाला है। इसी तरह से बाकी की भी लेयरिंग हम लगा लेंगे। तो ये मेरा सबसे ऊपर वाला लेयर है, उसके ऊपर भी मैंने प्याज का बरिस्ता डाला है, ऊपर से थोड़ा सा धनिया पत्ता और मैंने इसमें थोड़ा सा पुदीना सूखे हुए डाले हैं। साथ में मैंने केवड़ा एसेंस डाला है, ऊपर से मैंने थोड़ा सा बिरयानी मसाला ऊपर से छिड़क दिया है। और इसके सबसे ऊपर वाली लेयर में मैं दो छोटे चम्मच मैंने इसमें घी भी ऐड किया है। और इसे 15 से 20 मिनट एकदम लो फ्लेम पर हम इसे पका लेंगे ढककर। तो यहाँ पर 15 से 20 मिनट हो गया है, आप देख सकते हैं हमारा चावल कितना अच्छा खिला खिला है और जो हमारे मशरूम बने हैं ना, बिरयानी बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुआ है। आप अगर लगता है कि नीचे जल जाएगा तो आप नीचे तवा रख लीजिएगा, तवा के ऊपर आप इसे दम लगा लीजिएगा। ये हमारा बहुत ही टेस्टी मटन चिकन को भी टक्कर देने वाला मशरूम बिरयानी बनकर तैयार है फ्रेंड्स। बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। जो नॉनवेज नहीं खाते हैं उनके लिए तो ये बिरयानी बहुत ही बेस्ट है, साथ में हेल्दी के साथ टेस्टी भी है और बनाना भी बहुत ही आसान है, झटपट ये बनकर तैयार हो जाता है। तो एक बार आप इस बिरयानी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। इसे मैंने रायता के साथ सर्व किया है। अगर आपको हमारी आज की ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आप सभी को सबसे पहले मिल सके। बाय बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह की न्यू और इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ के साथ।